कौन सा टेलीस्कोप? Astronomical, astronomical telescope. इसका डायग्राम बनाता हूं सबसे पहले। अच्छा, इसमें दो केस होते हैं, दो एडजस्टमेंट होते हैं, ऐसे बोलना चाहिए। जो astronomical telescope है, ध्यान से समझो, उसमें दो एडजस्टमेंट होंगे। एक तो होता है नॉर्मल एडजस्टमेंट, जिसमें फाइनल इमेज हम डी डिस्टेंस पे नहीं बनाते, इनफाइनाइट पे बनाते हैं। नॉर्मली हम डी, डी डिस्टेंस पे इमेज बना, बनाते हैं ना, ताकि क्लियर दिखे। तो नॉर्मल एडजस्टमेंट में क्या होगा कि फाइनल इमेज इनफाइनाइट पे बनेगी। अलग अलग इंपॉर्टेंस है दोनों की। और दूसरा जो एडजस्टमेंट है उसको हम बोलते हैं स्पेशल एडजस्टमेंट, जिसमें हम फाइनल इमेज कहाँ बनाएंगे, डी डिस्टेंस पे, यानी 25 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे बनाएंगे। तो पहले मैं आपको जो केस बता रहा हूँ वो है नॉर्मल एडजस्टमेंट। कौन सा? Normal adjustment. ये मान लो अपना ऑब्जेक्टिव लेंस है। और अच्छा, इसमें एक खास बात होती है कि जो ऑब्जेक्टिव लेंस है वो जितना हो सके हमको बड़ा यूज करना है। देखो, ऑब्जेक्टिव लेंस का काम यहाँ पे ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लाइट रेज को कन्वर्ज करना, इकट्ठा करना, ताकि उसकी ऑब्जेक्ट की एक ब्राइट और क्लियर इमेज बने। तो ऑब्जेक्टिव लेंस का काम यहाँ पे ये है कि जो इनफाइनाइट पे ऑब्जेक्ट रखा है उससे जितनी ज़्यादा लाइट रेज को आप कलेक्ट कर पाओगे, उनसे आने वाली, उससे आने वाली जितनी ज़्यादा लाइट रेज को आप कन्वर्ज कर पाओगे, उतना ही क्लियर और ब्राइट इमेज बनेगी। तो अपन को क्या करना है कि ये जो ऑब्जेक्टिव लेंस है, जो ऑब्जेक्ट की तरफ होगा, इसको जितना हो सके बड़ा लेंस यूज़ करना है, है ना। तो ये बड़े से बड़ा लेंस सपोज करो अपन ने यूज़ कर लिया। अब जो लाइट रेज आ रही है इनफाइनाइट से, वो सपोज करो कि ये जो प्रिंसिपल एक्सिस है इससे अल्फा एंगल के ऊपर आ रही है। मान लो कि जो ऑब्जेक्ट है वो प्रिंसिपल एक्सिस से अल्फा एंगल के ऊपर रखा हुआ है, तो ये वाला जो एंगल बना ये कितना है, अल्फा एंगल बनेगा। ये लाइट रेज इस तरीके से इस लेंस के ऊपर इंसिडेंट होगी। अब क्वेश्चन ये है कि अब ये लाइट रेज कन्वर्ज कहाँ पे होगी? अगर प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल ये लाइट रेज आती तो फोकस के ऊपर आपको एक पॉइंट साइज इमेज मिलती। अब इमेज कैसे मिलेगी? मान लो यहाँ पे इसका फोकस है एफ ओ। अगर लाइट रेज आपस में पैरेलल हैं लेकिन ये प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल नहीं है, तो भी इमेज फोकस पे ही बनेगी। याद रखना है, तो भी इमेज कहाँ बनेगी? फोकस पे। फोकस पे ही उसकी पोजीशन होगी, लेकिन इमेज का साइज इस बार पॉइंट साइज नहीं होगा, पॉइंट साइज से बड़ी इमेज बनेगी। ये जो फोकस है इससे इस प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर जो प्लेन पास होता है उसको हम बोलते हैं फोकस प्लेन। क्या बोलते हैं इसको? Focus plane. अगर मैं इस प्रिंसिपल एक्सिस के परपेंडिकुलर फोकस से पास होने वाला एक प्लेन कंसिडर करूं तो इस, आ, ये जो प्लेन बनेगा इसको हम क्या बोलेंगे? Focus plane. कौन सा प्लेन?
फोकस प्लेन बोलेंगे। ये जो फोकस प्लेन है, ये जो यहाँ पे फोकस प्लेन है, इसी के ऊपर कहीं ना कहीं इमेज बनेगी। अगर लाइट रेज प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती तो ये इस तरीके से कन्वर्ज होती और फोकस प्लेन के ऊपर इस एफ ओ पॉइंट के ऊपर इमेज बनती, पॉइंट साइज। लेकिन अगर ये आपस में पैरेलल है लेकिन प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल नहीं है तो इस प्लेन के ऊपर कहीं पे इमेज बनेगी, फोकस प्लेन पे। पोजीशन यही रहेगी, फोकस पे इमेज बनेगी। अब कहाँ पे बनेगी तो उसके लिए ये देखो, ये वाली जो लाइट रे है इसको ऑब्जर्व करो, ये कहाँ से आ रही है? इनफाइनाइट से आ रही है और ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही है। और इसका रूल क्या है कि ये विदाउट डेविएशन स्ट्रेट पास होती है। अब ये वाली जो लाइट रे है ये जहाँ भी इस फोकस प्लेन को इंटरसेक्ट करेगी वहाँ पे आपको इमेज मिलेगी, कौन सी? ए डैश। ये याद रखना है कि जहाँ पे ऑप्टिकल सेंटर से आने वाली लाइट रे आगे जाके फोकस प्लेन को कट करेगी उस पॉइंट के ऊपर आपको इमेज मिलेगी। पहले भी ऐसा ही था, पहले ये लाइट रे जो ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही है सीधी जा रही थी, तो फोकस प्लेन को कहाँ पे काट रही थी ये? एफ ओ पे, है ना। ये जब इधर जा रही थी तब ये एफ ओ पे कट कर रही थी, इसका मतलब इमेज कहाँ बनी? एफ ओ के ऊपर। अभी क्या होगा, ये ए डैश पे इमेज बनेगी और बाकी की लाइट रेज, क्योंकि ये कन्वर्जिंग लेंस है तो ये लाइट रेज को कन्वर्ज करेगा तो बाकी की लाइट रेज भी यहाँ पे जाके क्या हो जाएंगी, कन्वर्ज, इस तरीके से। तो जो इमेज मिलेगी वो कहाँ पे मिलेगी आपको? ए डैश के ऊपर मिलेगी। और फिर बी डैश फाइंड करने के लिए इसको आप प्रिंसिपल एक्सिस से इस तरीके से मिला दो, ये वाला पॉइंट होगा ए डैश और ये वाला पॉइंट कौन होगा, बी डैश। इतनी बात समझ में आई क्या सबको? इमेज कहाँ बनेगी? फोकस पे बनेगी, ए डैश बी डैश। इस बार उसका साइज पॉइंट साइज नहीं है, इस बार थोड़ी सी बड़ी इमेज मिलेगी। अब ये जो इमेज बनी इसको मैग्नीफाइड करना है ताकि क्लियर दिखे, बड़ी इमेज बनानी है। तो ये काम कौन करेगा? दूसरा लेंस, जिसको हम क्या बोलते हैं, आई लेंस। अब ये जो नॉर्मल एडजस्टमेंट है इसमें फाइनल इमेज हमको बनानी है इनफाइनाइट के ऊपर, ठीक है। अच्छा, इनफाइनाइट पे कब इमेज बनती है लेंस से? जब उसके फोकस पे ऑब्जेक्ट को रखा जाता है। देखो लेंस के फोकस और इनफाइनाइट के बीच में अगर ऑब्जेक्ट रखोगे, लेंस के फोकस और इनफाइनाइट के बीच में अगर ऑब्जेक्ट है तो लेंस के दूसरी साइड में एक रियल इमेज बनती है। फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में अगर ऑब्जेक्ट रखोगे तो जिधर ऑब्जेक्ट है उसी साइड में एक बड़ी इमेज बनती है, सिंपल माइक्रोस्कोप में पढ़ा था। लेकिन अगर फोकस पे ही ऑब्जेक्ट को रख दोगे तो, तो इनफाइनाइट पे इमेज बनेगी, क्योंकि after reflection light rays principal axis के पैरेलल हो, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाती हैं अगर वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही होती है, अदरवाइज वो आपस में पैरेलल हो जाएंगी, ऐसे बोलना है। जैसे अभी मैं आपको डायग्राम बना के बताता हूँ कि किस तरीके से वो आपस में पैरेलल होंगी। मान लो कि ये आई लेंस है, इसमें आई लेंस इतना ही होता है कि जिसमें हम इजीली देख पाएँ बस। इसमें आई लेंस छोटा होगा, ऑब्जेक्टिव लेंस बड़ा होगा। इसके बड़े होने का रीजन समझ में आया क्या? ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लाइट रेज को ये कलेक्ट कर पाए, और जितना ज़्यादा लाइट रेज को ये कलेक्ट करेगा उतना ही ब्राइट और क्लियर इमेज हमको दिखाई देगी। अब ये जो, अच्छा ये जो लेंस है इसको हम बोलेंगे आई लेंस, इसका ऑप्टिकल सेंटर है ओ टू, और ये जो इमेज बन रही है जो ऑब्जेक्टिव लेंस ने बनाई है, ये आई लेंस के लिए किसकी तरह काम करेगी? ऑब्जेक्ट की तरह काम करेगी। अगर हमें फाइनल इमेज इनफाइनाइट पे बनानी है, कहाँ पे बनानी है? इनफाइनाइट पे, तो इस ऑब्जेक्ट को इस लेंस के फोकस पे होना चाहिए। इसका मतलब इस लेंस को आगे पीछे इस तरीके से एडजस्ट करना है कि इसका जो फोकस है वो इस पॉइंट के ऊपर आ जाए।
है ना। मतलब इमेज तो जहाँ बननी थी वो बन गई, हमने इस लेंस को इस तरीके से एडजस्ट किया कि इसका फोकस कहाँ पे आ गया, इसी पॉइंट के ऊपर आ गया। ये है इस आई लेंस का फोकस, इधर भी इतना ही डिस्टेंस पे होगा। बात समझ में आ रही है क्या? हमने इस लेंस को अगर मैं थोड़ा सा दूर करूंगा तो फोकस इसके साथ थोड़ा इधर चला जाएगा, थोड़ा इधर करूंगा तो फोकस थोड़ा इधर आ जाएगा। समझ में आया क्या? जैसे ये लेंस है, ये इसका फोकस है, तो इसके साथ ही शिफ्ट होगा ये तो। तो हमको इस तरीके से एडजस्ट करना है इसको कि इसका फोकस कहाँ पे आ जाए, इस पॉइंट के ऊपर जहाँ पे इमेज बन रही है। अब हम क्या बोलेंगे इसके रेस्पेक्ट में, हम क्या बोलेंगे कि इसके लिए ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, ये ऑब्जेक्ट है इसके लिए, ये इसके फोकस पे रखा है, तो इमेज कहाँ बनेगी, इनफाइनाइट पे। चलो इमेज बनाओ, एक लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट कर दो, रिफ्लेक्शन के बाद में कहाँ से पास होगी, फोकस से, और एक लाइट रे ऑप्टिकल सेंटर के ऊपर इंसिडेंट कर दो, ये विदाउट डेविएशन स्ट्रेट पास हो जाएगी। अब ये दोनों लाइट रेज आप देखोगे कि ये आपस में पैरेलल हो जाती हैं, ठीक है। ये दो जो दोनों लाइट रेज है, अगर ये आपस में पैरेलल हो गई तो ये कहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगी, इनफाइनाइट पे। तो इमेज कहाँ बनेगी, हम ये बोलेंगे कि इनफाइनाइट पे इमेज बनेगी। तो हम ये बोल रहे हैं कि इनफाइनाइट के ऊपर इंटरसेक्ट करेंगे, इसलिए इमेज बनेगी इनफाइनाइट पे। अच्छा, अगर ऑब्जर्वर इधर से देखेगा तो ये उसको कहाँ से आती हुई अपीयर होंगी, तो ये पैरेलल है तो पैरेलल बैकट्रेस कर दो इनको, इस तरीके से इनफाइनाइट से आती हुई अपीयर होंगी। तो इमेज कहाँ पे बनेगी, हम बोलेंगे कि इनफाइनाइट पे इमेज बनेगी, ऐसा हम कमेंट कर रहे हैं इसके लिए। ये जो एडजस्टमेंट है इसको हम बोलते हैं नॉर्मल एडजस्टमेंट। तो इसमें मैग्निफिकेशन कितना होगा, मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला लगा दो, सेम वही फॉर्मूला है, M equals to beta upon alpha. Angular magnification M equals to beta upon alpha. इसमें बीटा कौन सा एंगल होगा, तो ये लाइट रेज आगे जाके कहाँ पे इंटरसेक्ट करेंगी, इनफाइनाइट पे। और जब मैं उस इमेज के टॉप पॉइंट को लेंस के ऑप्टिकल सेंटर पे मिलाऊंगा वापस, तो ये वाला एंगल बनेगा angle made by the image at the optical centre of the lens, यानी कि बीटा। ये वाला एंगल यहाँ पे बीटा होगा, ठीक है। फिर ऑब्जेक्ट कहाँ पे है, तो ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे है, और इनफाइनाइट से आने वाले लाइट रेज ने लेंस के ऑप्टिकल सेंटर पे जो एंगल बनाया है वो क्या है, अल्फा। तो अल्फा ये वाला एंगल है। अच्छा, ये अल्फा है तो इसके वर्टिकली अपोजिट ये वाला एंगल भी क्या होगा, ये अल्फा ही होगा ना। ये दोनों एंगल, ये सीधी जा रही है, ये ऐसे काट रही है इसको लाइन, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बराबर होंगे। तो ये दोनों एंगल, ये वाला और ये वाला इक्वल होता है, ठीक है। तो ये जो अल्फा है, ये वाला अल्फा, ये आपको इस ट्रायंगल में देखना है, ये वाला जो ट्रायंगल बना है ना छोटा वाला, और जो बीटा एंगल है वो इस वाले ट्रायंगल में देखना है, इधर जो छोटा एंगल, अ, ट्रायंगल बनेगा ये वाला एंगल होगा बीटा इसके अंदर। समझ में आया कि अब आपको एंगल्स को स्मॉल मानते हुए क्या पुट करना है यहाँ पे, बीटा की जगह टेन बीटा, बाकी प्रोसीजर सेम सही है, ये टेन अल्फा लिखेंगे, फिर टेन बीटा टेन अल्फा की वैल्यूज पुट करके देखेंगे। तो टेन बीटा कितना होगा, तो ये वाला जो ट्रायंगल है इसमें टेन बीटा बताओ, A dash B dash upon B dash O two, A dash B dash upon B dash O two divided by टेन अल्फा क्या होगा इस वाले ट्रायंगल में देखो, tan alpha A dash B dash upon B dash O one, A dash B dash upon B dash O one. क्या चीज़ कैंसिल होगी? A dash B dash cancel, M equals to क्या लिखेंगे, बी डैश ओ वन, ये ऊपर चला जाएगा upon B dash O two. इनकी वैल्यूज पुट करूंगा अब मैं। बी डैश ओ वन क्या है, ध्यान से देख के बताओ। बी डैश ओ वन ये वाले डिस्टेंस है, ये वाला पॉइंट कौन है, ये इस ऑब्जेक्टिव लेंस का फोकस है, तो ये वाली डिस्टेंस क्या होगी, focal length of the objective lens. अच्छा, इंसिडेंट रेज के अपोजिट चलेंगे, इस, इसको मेजर करने के लिए इसी डायरेक्शन में चलेंगे, सेम डायरेक्शन में। मैं यहाँ पे खड़ा हूँ लेंस के ऑप्टिकल सेंटर पे, और इस डिस्टेंस को, ये जो, अ, डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस को मेजर करने के लिए फॉरवर्ड डायरेक्शन में चलूँगा। इसका मतलब ये वाले डिस्टेंस क्या होगी, पॉजिटिव। तो ये वाले डिस्टेंस है, अ, बी डैश ओ वन, और इसको हमको पॉजिटिव लेना है और प्लस एफ ओ लिखेंगे। एफ ओ का मतलब है focal length of the objective lens. इस लेंस की फोकल लेंथ है एफ ओ, इसकी कितनी है, एफ ई। ठीक है, अब इस लेंस के लिए देखो, ये वाला जो ट्रायंगल है इसमें आपको ये वाली डिस्टेंस मेजर करनी है, लेकिन इंसिडेंट रेज तो इधर जा रही है, लाइट रेज इधर से इधर जा रही है, लेफ्ट टू राइट, और इसके ऑप्टिकल सेंटर से इस डिस्टेंस को मेजर करने के लिए हमें उल्टा चलना पड़ रहा है। इसका मतलब ये डिस्टेंस क्या आएगी, नेगेटिव। तो ये डिस्टेंस किसके बराबर है, ये वाले डिस्टेंस। देखो ये जो पॉइंट है ये इस आई लेंस का भी फोकस है, इसका मतलब ये होगी focal length of the eye lens. तो आपको इसको नेगेटिव सिंबल के साथ में पुट करना है। अब यहाँ पे ये मत, इससे कंफ्यूज मत होना कि sir focal length of the, uh, convex lens तो हमेशा पॉजिटिव होती है, तो इसको माइनस क्यों पुट कर रहे हैं। यहाँ पे हम इस डिस्टेंस को पुट कर रहे हैं। ये डिस्टेंस कितनी है, बी डैश ओ टू। अब क्योंकि इंसिडेंट रेज के अपोजिट चल के इसको मेजर कर रहे हो, इसलिए इसको हमेशा नेगेटिव पुट करना है। और डिस्टेंस क्योंकि फोकल लेंथ के बराबर है, इसलिए मैं इसको माइनस एफ ई लिख रहा हूँ। एफ ई के बराबर हो गई ये डिस्टेंस, इसलिए उसको एफ ई लिख दिया। एफ ई की वैल्यू पुट नहीं कर रहे हैं, लेंस फॉर्मूला यूज नहीं कर रहे हैं हम, यहाँ पे इस डिस्टेंस की वैल्यू पुट कर रहे हैं जो कि एफ ई के बराबर और नेगेटिव इसलिए क्योंकि इंसिडेंट रेज के अपोजिट चल के इस डिस्टेंस को आपको मेजर करना होगा। तो ये आएगा माइनस एफ ई। अगर आप पॉजिटिव वैल्यू पुट कर दोगे ना यहाँ पे, तो एम क्या आएगा, पॉजिटिव। और पॉजिटिव मैग्निफिकेशन का मतलब क्या होता है, image is erect and virtual. जबकि यहाँ पे इमेज कैसी मिलेगी, अगर ये इनफाइनाइट पे जाके इंटरसेक्ट करेंगी तो इमेज इज रियल, ठीक है। और इमेज कैसी होगी, इन्वर्टेड बनेगी। अगर ऑब्जेक्ट को ऐसा रखा है आपने, इनफाइनाइट पे ऐसा रखा होगा ना, तो उसकी इन्वर्टेड इमेज आपको यहाँ पे टेलीस्कोप में दिखाई देती है, इरेक्ट इमेज नहीं बनती। तो माइनस ही आएगा वहाँ पे, वो याद रखना, ठीक है। तो मैग्निफिकेशन कितना हुआ, माइनस एफ ओ अपॉन, ये minus F O upon F E, इसको रीड कर सकते हो। समझ में आया क्या ये?
ठीक है। Length of the telescope tube का फॉर्मूला क्या होगा? लेंथ का मतलब है दोनों लेंस के बीच की डिस्टेंस बताओ। Length of the telescope tube, ये वाले डिस्टेंस एफ ओ, ये वाले डिस्टेंस एफ ई, तो F O plus F E कर दूँ क्या भाई? ये वाली डिस्टेंस कितनी है? एफ ओ के बराबर है। Focal length of the objective lens, ये वाले डिस्टेंस किसके बराबर है? Focal length of the eye lens. तो टोटल डिस्टेंस कितनी हुई? F O plus F E, खत्म। ठीक है, F O plus F E, ये क्या होगा? Length of the telescope tube के बराबर होगा। समझ में आया क्या? इस एडजस्टमेंट का बेनिफिट क्या है? अगर आपको पूछे कि ये जो इनफाइनाइट पे इमेज बनाई है इसका बेनिफिट क्या है, कुछ तो बेनिफिट होता होगा, तभी हम दो एडजस्टमेंट स्टडी कर रहे हैं। तो अगर आपको आइज की फुली रिलैक्स कंडीशन में किसी इनफाइनाइट पे रखे हुए ऑब्जेक्ट को, किसी आ, मतलब किसी स्टार को, प्लेनेट को देखना है, आइज की फुली रिलैक्स कंडीशन का मतलब है आप काफ़ी देर तक उसको देख सकते हो। जैसे आप नॉर्मल कंडीशन में क्या करते हो कि जैसे आप किसी दूर की चीज़ को देखते हो तो उस कंडीशन में आई लेंस को जो लाइट रेज आती है उनको कम बेंड करने की ज़रूरत पड़ती है रेटिना के ऊपर कन्वर्ज करने के लिए। ये हमने पढ़ा था, जब ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे होगा तो लाइट रेज को कम बेंड करना पड़ेगा रेटिना के ऊपर कन्वर्ज करने के लिए, है ना। तो उस टाइम पे सिलरी मसल्स क्या रहती है, रिलैक्स कंडीशन में होती है, क्योंकि लेंस को कम, एक तरह से कम बेंड करना है लाइट रेज को, तो उसकी पावर क्या होती है, कम होती है। और जो सिलरी मसल्स है वो उसको लेंस को इस तरीके से स्ट्रेच करके रखे हुए होते हैं, उनको उस लेंस को कंप्रेस नहीं करना होता। तो हम बोलेंगे कि आइज़ की रिलैक्स कंडीशन में, फुली रिलैक्स कंडीशन में हम उस ऑब्जेक्ट को देख रहे होते हैं। तो मतलब नॉर्मली आप उसको एक घंटे तक देखोगे तो भी आंखों में दर्द नहीं होगा, लेकिन अगर आप पास में किसी ऑब्जेक्ट को कंटिन्यूसली देख रहे हो तो आप पाँच मिनट भी नहीं देख सकते। करके देखना, पाँच मिनट कंटिन्यूसली देखोगे तो आंखों पे ऐसे जोर सा पड़ेगा, आपको लगेगा हेडेक सा हो रहा है। क्यों? क्योंकि पास में जब ऑब्जेक्ट होगा तो जो सिलरी मसल्स है उनको लेंस को कंप्रेस करना पड़ता है ताकि लेंस मोटा हो जाए और उस पास में रखे हुए ऑब्जेक्ट की क्लियर इमेज रेटिना के ऊपर बने। तो सिलरी मसल्स को कंटिन्यूसली क्या करना पड़ता है, ऐसे दबा के रखना पड़ता है। आपको लगता है ना कि सर मैं ज़्यादा देर नहीं पढ़ पाता, तो अपनी बॉडी की लिमिटेशन है, है ना, वो आपकी कमी नहीं है कि आप सर मैं मेरा तो कॉन्सेंट्रेशन ही नहीं बनता, मैं पाँच मिनट ऐसे देखता हूँ इतने में हेडेक शुरू हो जाता है, पचास तरह की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। तो ऐसा नॉर्मल है, ऐसा होता ही है, सबको ही होता है। इसलिए अपन या तो नज़रों को इधर उधर फिराते रहते हैं ऐसे ऐसे, या फिर थोड़ी देर पढ़ने के बाद में आंखों को इधर उधर अपन को देखना ही पड़ता है, क्योंकि थोड़ा रिलैक्स करने के लिए। तो ये मतलब लिमिटेशन है अपनी बॉडी की। तो यहाँ पे फाइनल इमेज कहाँ पे बन रही है, इनफाइनाइट पे। और इनफाइनाइट पे जब इमेज बनती है या इनफाइनाइट पे रखे हुए किसी ऑब्जेक्ट की इमेज को हम देख रहे होते हैं तो उस कंडीशन में आइज फुली रिलैक्स कंडीशन में होती है, हम ज़्यादा देर के लिए इसको ऑब्जेक्ट की इमेज को देख सकते हैं।
तो इसमें फिर ऐसा ही करना चाहिए, वो दूसरा एडजस्टमेंट जो है ना जिसमें डी डिस्टेंस पे हम इमेज बनाएंगे उसका क्या रोल है फिर, तो वो इसलिए बनानी है ताकि हमको ज़्यादा क्लियर दिखे। इस कंडीशन में ज़्यादा क्लियर नहीं दिखेगी, रीज़न क्योंकि इसमें मैग्निफिकेशन थोड़ा कम होता है। इसमें मैग्निफिकेशन है minus F O upon F E. अभी आप जब डी डिस्टेंस पे इमेज बनाओगे तो आप देखोगे कि मैग्निफिकेशन इसकी कंपैरिजन में थोड़ा ज़्यादा मिलेगा। मैग्निफिकेशन क्या मिलेगा इसकी कंपैरिजन में ज़्यादा। अगर इससे ज़्यादा मैग्निफिकेशन है मतलब इमेज आपको और भी ज़्यादा मैग्नीफाई होकर दिखेगी, लेकिन लिमिटेशन क्या है, ज़्यादा देर के लिए उसको आप देख नहीं पाओगे, थोड़ी देर के लिए देखना है तो स्पेशल एडजस्टमेंट कर लो, और ज़्यादा देर के लिए किसी ऑब्जेक्ट को देखना है प्लेनेट स्टार को तो नॉर्मल एडजस्टमेंट रखो। ये इनमें डिफरेंस है, ठीक है। तो अभी मैं आपको बता रहा हूँ स्पेशल एडजस्टमेंट छोटा सा ही है, उसमें आधा काम तो सेम रहेगा। अब सेकेंड एडजस्टमेंट है स्पेशल, जहाँ पे फाइनल इमेज कहाँ बनानी है अपन को, डी डिस्टेंस पे बनानी है। पहले लेंस के ऊपर यानी ऑब्जेक्टिव लेंस के ऊपर लाइट रेज आपस में पैरेलल आई, इन्होंने इसको, इसने इसको कन्वर्ज किया ए डैश बी डैश पे और एक इमेज बनी फोकस के ऊपर ए डैश बी डैश, और इस इमेज को अब मैग्नीफाई करना है और इस तरीके से मैग्नीफाई करना है कि फाइनल इमेज कहाँ पे बने, डी डिस्टेंस पे बननी चाहिए। तो हम दूसरा लेंस यहाँ पे यूज करेंगे, उसको हम क्या बोलेंगे, आई लेंस। अब आई लेंस पहले सपोज करो यहाँ पे रखा हुआ था और इसका फोकस इस पॉइंट के ऊपर था। अगर हमें फाइनल इमेज डी डिस्टेंस पे बनानी है तो उसके लिए हमने एक कंडीशन पढ़ी थी कि इस ऑब्जेक्ट को उस लेंस के फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में लाना पड़ेगा। तो क्या करें, पहले यहाँ पे लेंस रखा था, थोड़ा सा आगे ले जाओ उसको, आगे ले जाओगे तो उसका फोकस भी आगे शिफ्ट हो जाएगा। मतलब अगर मैं इस आई लेंस को यहाँ पे रख देता हूँ तो इसका फोकस सपोज करो यहाँ पे आ गया, यह है इसका फोकस, है ना, दोनों साइड में बराबर डिस्टेंस पे फोकस होगा। तो हमने क्या किया, सिंपली इस सेकेंड लेंस को, सेकेंड लेंस को थोड़ा सा जहाँ पे ये था उससे थोड़ा आगे ले आया इसको, तो फोकस इधर चला गया, ठीक है। अब ये जो ऑब्जेक्ट है इस आई लेंस के लिए, इसकी इमेज कहाँ पे बनेगी, तो क्या करना है इसके लिए, एक लाइट रे को प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल इंसिडेंट कर दो, आफ्टर रिफ्लेक्शन ये फोकस से पास होगी। एक और लाइट रे ले लो जिसको ऑप्टिकल सेंटर से पास करवा दो, ये विदाउट डेविएशन स्ट्रेट पास हो जाएगी। आगे कहीं पे ये दोनों लाइट रेज मिलेंगे नहीं, इधर से ऑब्जर्वर देखेगा कहाँ से आती हुई अपीयर होंगी, बैकट्रेस करने पे ये पीछे कहाँ कहीं पे आप आ, कहीं से आती हुई अपीयर होंगी, और जहाँ से आती हुई अपीयर होंगी वहाँ पे इस ए डैश पॉइंट की इमेज बनेगी। ए डैश पॉइंट की इमेज कहाँ पे बनेगी, इस पॉइंट के ऊपर, और उस इमेज को हम नाम देंगे ए डबल डैश। फिर बी डबल डैश कहाँ मिलेगा, बी की इमेज कहाँ मिलेगी मतलब, तो इसके लिए हम एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर, ये वाला पॉइंट आएगा बी डबल डैश। समझ में आया क्या? सिंपल एकदम। इमेज के टॉप पॉइंट को लेंस के ऑप्टिकल सेंटर से मिला दो, जो एंगल बनेगा उसको बीटा बोलना है, अल्फा वही रहेगा सेम। तो मैग्निफिकेशन कितना हुआ, बीटा अपॉन अल्फा, और इसको हम क्या लिख देंगे, इसको टेन बीटा लिख देंगे और इसको क्या लिख देंगे, टेन अल्फा लिख देंगे, सिंपल एकदम, ठीक है। फिर टेन बीटा की वैल्यू बताओ, टेन बीटा इस वाले ट्रायंगल में आप बताओ, नहीं इस वाले ट्रायंगल में नहीं, बड़े वाले में नहीं, छोटे वाले में, ये वाला, क्योंकि अभी हमने, अरे अभी हमने इसी में तो फाइंड किया था, तो गड़बड़ नहीं करनी है, क्योंकि टेन बीटा इसमें भी मेजर कर सकते हो, इसमें भी मेजर कर सकते हो। रीज़न बताता हूँ इसी में क्यों मेजर करना है, क्योंकि जब आप टेन बीटा यहाँ से मेजर करोगे और टेन अल्फा यहाँ से मेजर करोगे तो ये वाली साइड कॉमन आएगी जो कैंसिल होगी, इसमें नहीं होगी ये, ठीक है ना। तो टेन बीटा मेजर करना है, टेन बीटा क्या होगा, A dash B dash upon B dash O two, A dash B dash upon B dash O two divided by ये वाला ट्रायंगल है, इसको देखो, A dash B dash upon B dash O one, A dash B dash upon B dash O one, A dash B dash cancel, M की वैल्यू बताओ क्या आएगी, B dash O one upon B dash O two. अब वैल्यूज पुट करेंगे, ध्यान से देखो इधर, बी डैश ओ वन क्या है, बी डैश ओ वन ये वाली डिस्टेंस है जो कि focal length of the objective lens के बराबर है, बी डैश ओ वन ये वाली डिस्टेंस होगी, तो इसको क्या लिखना है, प्लस एफ ओ, समझ में आया क्या। और बी डैश ओ टू क्या है, देखो ये वाला जो, ये वाले जो A dash B dash image बनी थी अभी जो ऑब्जेक्टिव लेंस ने बनाई है, वो आई लेंस के लिए ऑब्जेक्ट है, तो ये एक तरह से ये वाली जो डिस्टेंस है ये एक तरह से आई लेंस के लिए ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस है, जिसको हम क्या बोलेंगे, यू ई बोलेंगे, इसको यू ई बोलना है, ठीक है। पहले तो ये एफ ई के बराबर था, लेकिन अब एफ ई के बराबर थोड़ी है, फोकस तो इधर चला गया ना अब थोड़ा आगे, इसलिए फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में कहीं पे आ गई ये इमेज, तो ये डिस्टेंस एफ ई से थोड़ी थोड़ी कम होगी, कितनी है, यू ई मान लिया। तो अब ये जो डिस्टेंस है बी डैश ओ टू, इसको मेजर करने के लिए आपको इस लेंस को ऑप्टिकल सेंटर से इंसिडेंट रेज के अपोजिट चलना पड़ेगा। इंसिडेंट रेज इधर जा रही है और हम इस डिस्टेंस को मेजर करने इधर आ रहे हैं, तो ये नेगेटिव होगा, नेगेटिव होगा तो मैं यहाँ पे पुट करूँगा माइनस यू ई। आया क्या समझ में? अब ये जो यू ई है इसकी वैल्यू आपको पुट करनी पड़ेगी। इसके लिए मैं आई लेंस के लिए लेंस फॉर्मूला यूज़ करूँगा, फॉर आई लेंस। कौन सा लेंस? आई लेंस के लिए one upon F E equals to one upon V E minus one upon U E लिखेंगे। और यहाँ पे मैं वैल्यूज पुट करूँगा, जैसे वी ई की वैल्यू कितनी होगी, तो हमको पता है कि फाइनल इमेज हमने कहाँ पे बनाई है, ये वाली जो डिस्टेंस है यानी वी ई कितना है, डी के बराबर है क्या, लेकिन इसको माइनस डी लिखेंगे। अगर मुझे वी ई की वैल्यू पुट करनी हो ना, तो इस लेंस के लिए मैं इंसिडेंट रेज के अपोजिट चल के मैं इस डिस्टेंस को मेजर करूंगा, इसलिए मैं इसको माइनस डी लिखूंगा। तो यहाँ पे मैं वैल्यूज पुट कर रहा हूँ one upon F E equals to one upon minus D minus one upon U E. मुझे यू ई की वैल्यू कैलकुलेट करनी है और जिसकी वैल्यू कैलकुलेट करनी होती है उसका सिंबल नहीं लगाना है, यहाँ पे यू ई को एज इट इज लिखना है। इसको इधर ले आओ अब, One upon U E equals to क्या आएगा, ये उधर जाएगा तो minus one upon D minus one upon F E, ठीक है। इसमें आप minus one upon F E common भी ले सकते हो, ठीक है। तो ये जो वन अपॉन यू ई है इसको आप क्या लिख सकते हो, अगर मैं minus one upon F E common ले लूँ तो ये one plus F E upon D लिखा जा सकता है क्या? थोड़ा फॉर्मूला बनाने के लिए ऐसा कर रहे हैं अपन, बाकी ये भी पुट कर सकते हो। यहाँ पे वन अपॉन यू ई की वैल्यू क्या आ रही है, नेगेटिव आ रही है, नेगेटिव आनी चाहिए थी। क्यों नेगेटिव क्यों? क्योंकि ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस हमेशा क्या होती है, नेगेटिव होती है, तो ये नेगेटिव आएगा, तो नेगेटिव आ रहा है यहाँ पे। और वन अपॉन यू ई किसके बराबर है, minus one upon F E into one plus F E upon D. अब ये जो फॉर्मूला है इसमें देखो माइनस मैंने ऑलरेडी लगा दिया, यू ई को मैंने नेगेटिव ऑलरेडी पुट कर दिया है इसको नेगेटिव मानते हुए, तो ये जो नेगेटिव आ रहा है इस नेगेटिव सिंबल को तो यूज़ नहीं करेंगे, बस आपको वन अपॉन यू ई की वैल्यू जो one upon F E into one plus F E upon D के बराबर है ये इसमें पुट करनी है, यही आपका फाइनल आंसर होगा। इस, इस फॉर्मूले के अंदर वैल्यू पुट कर रहा हूँ। ये देखो एम इक्वल्स टू, मैंने इसको लिखा एफ ओ, माइनस में ऑलरेडी लगा चुका हूँ इसके आगे, इसलिए दोबारा नहीं लगाना है। इसको मैं ऐसे लिख रहा हूँ minus F O into one upon U E, लिख सकता हूँ क्या ऐसे? भाई इस फॉर्मूले को एफ ओ इंटू माइनस मैंने आगे लगा दिया, F O into one upon U E लिख सकता हूँ क्या? और वन अपॉन यू ई की जगह ये, ये वाली टर्म पुट कर सकता हूँ यहाँ पे, क्या आएगा एम इक्वल्स टू, ये समझ रहे हो ना, ये माइनस सिंबल ऑलरेडी लग चुका है यहाँ पे ये वाला, तो ये दोबारा नहीं लगाना, ये माइनस में इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने इसको कैलकुलेट किया है, तो आपको सीधा पुट करना है एफ ओ, ये एफ ओ आ गया, वन अपॉन यू ई की जगह ये पुट कर रहा हूँ तो ये आएगा one upon F E into one plus F E upon D, आया कि नहीं आया? और इसमें एक चीज़ यहाँ पे गौर करो कि ये जो मैग्निफिकेशन है ये कितना है, M equals to minus F O upon F E into one plus F E upon D. Simple condition में या सिंपल एडजस्टमेंट के अंदर जो मैग्निफिकेशन था वो कितना था, minus F O upon F E अभी, और अब कितना है, minus F O upon F E into one plus F E upon D. क्या मैग्निफिकेशन पहले से ज़्यादा मिला? भाई वन में कुछ ना कुछ ऐड हो रहा है तो वन से बड़ी वैल्यू आएगी, जैसे ये, ये रेशो मान लो टू है तो टू प्लस वन थ्री बना, तो पहले से मैग्निफिकेशन कितना होगा, थ्री टाइम्स ज़्यादा होगा। तो मैग्निफिकेशन स्पेशल एडजस्टमेंट, एडजस्टमेंट में पहले से ज़्यादा मिलेगा नॉर्मल एडजस्टमेंट की कंपैरिजन में, ठीक है। बेनिफिट क्या है, मैग्निफिकेशन ज़्यादा हो रहा है। लॉस क्या है, आइज़ की फुली रिलैक्स कंडीशन में ज़्यादा देर इस इमेज को नहीं देख सकते, ठीक है। Length of the telescope tube अगर पूछा जाए तो फॉर्मूला क्या होगा, ये वाली डिस्टेंस कितनी है एफ ओ, और ये क्या है यू ई, तो फॉर्मूला क्या बना एफ ओ प्लस यू ई। आया कि नहीं आया समझ में? यहाँ तक कोई भी डाउट? क्लियर है एकदम?